हलो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक तू माई चैनल, सुबीर जॉन किचिन में आपका स्वागत है और आज हम बनाने जा रहे हैं आलू के पराटे, नौर्थ इंडिया की सबसे जादा सर्च होने वाली रेसिपी है, आप बनाईए, खाईए और खिलाईए सबको, आपको वाहवाही मिलेगी, इस रेसिपी के लिए हम ले रहे हैं पांच उबले अलू, जीरा और धनिया, ये हम भून के कूट लेंगे, कटा हुआ हरा धनिया और हरी मिर्ची, दो प्याज, एक तुकड़ा अदरक्का, नमक स्वादानुसार, और थोड़ी सी लाल मिर्च, इस बात का ध्यान कि हम हरी मिर्च भी डाल रहे हैं तो जादा तीकानियों बैलेंस बना रहे हैं और थुड़ा सा अमचूर पाउडर, चलिए करते हैं रेसिपी की शुरुआत, देखिए फ्रेंड्स ये हो गया है जिसा हमें चाहिए था, यहां आप देख रहे हैं प्याज मैंने काटके रख लिये हैं अधर को मैंने बारी काटा है साथ मैंने यहां लिए है अजवाइन जो कि इस टमक के लिए बहुत अच्छी होती है अब रेसिपी में मेरा ये टूस्ट रहेगा कि मैं प्याज को भूनूंगा तवे पे और फि इसी घी अब मैं इसमें डालूगा प्याज अलू के पनाटे बनाने की एक प्रोसेस और है जिसमें हम अलू की सबची पहले तैयार करते हैं उसको बगारते हैं देन उसको एजन स्टफिंग फिल करके पनाटे बनाते हैं वो रेसिपी भी मैं आपके लिए बहुत जल दे के आऊँगा तो बने रही है मेरे चैनल के साथ में और आपको लाजवाब रेसिपी बिलती रहेंगी इससे जदा मैं प्याज को नहीं फ्राय करूँगा यहां पर आप देख रहे हैं इसका कलर शेंच हो गया है तोड़ा सा नमक के साथ में स्टफिंग हम बाद में फिल करेंगे और इस बात का ध्यान रखिए कि आपका आटा ज्यादा पतला नहीं होना चीए बना आपके परांटे फटने लगेंगे आटा हमने गून लिया है चलिए अब करते हैं हम स्टफिंग की तयारी सबसे पहले इसमें डाला है मैंने प्याज अब इसमें जाहेगी अजवाइन और बारिक कटा हुआ अद्रक इसके बाद में हम डालेंगे इसमें कटा हुआ धनिया और हरिवेची अब हम पटेटो को मैश करके रखेंगे इसमें आप देखिए यही तरीके से हम मैश करेंगे एक और टिप्स देना चाहूँगा मैं आपको आलू को ओवर कुक कभी मत करिएगा पराठों के लिए वरना आपके पराठे फट नहीं लगेंगे इसमें अब जाएगा नमक नमक का दियान रखिए पहले भी हमने डाला था अमचूर लाल मिर्च अब इसे अच्छी तरके से मिक्स कर लेंगे हो गई हमारी स्टफिंग रेडी आप देख रहे हैं कि आपको आलू थोड़े से खिले खिले से अख्या के से दिख रहे हैं वो इसलिए क्योंकि मैंने उमको ज़्यादा मैश नहीं किया है अगर आप आलूं को बहुत ज़्यादा मैश कर देंगे तो फिर वो एक ग्रीसी ग्रीसी फॉर्म में हो जाएंगे और आपका पराठा फटेगा और दूसरी चीज है कि जब आप सब्सक्राइब करेंगे किसी को तो उसमें आपके आलू दिखेंगे भी नहीं गाइस मैंने पूरा स्टफिंग रेडी कर लिया पर सिलबटे में मेरे साइड में पड़ा हुआ धनिया और जीरा इंतिजार करता रहे गया मेरा अब मैं अब डाल रहा हूं उसको चलिए एक बार इसको कर लेंगे अच्छे से मिक्स और फ्रेंट्स मैंने अभी यह स्टफिंग को टेस्ट किया है यह बहुत टेस्टी बनी है मेरी आपको गैरेंटी है मेरे तरीके से बनाईएगा और एक बार प्याज बून के बनाईएगा जिसे मैंने आपको सिखाया है अभी and I bet on that you won't regret और गूंदेवे अटे से मैंने इडियम साइस पेडा बनाया है, आटा भी हमारा बहुत अच्छा बूंदा हुआ है अब हम करते ही मेरे इसको स्टफिंग से फिल पहले बनाएंगे हम इसको रोटी आकार देंगे आपको यही साइस बनाना है अब हम बनाएंगे स्टफिंग की एक बॉल यह देखिए इसको आप बीच में रख लीजे और इसको चारो साइट से जॉइन कर दीजे एक्सेस ना हो उपर आपके इस तरीके से आप जॉइन करेंगे और आपको काटना ना पड़े कुछ लोग बनाते हैं पराठे तो उनको उपर से काटके निकालना पड़ता है देखिए फ्रेंट्स बेल के हमारा पराठा रेडी हो चुका है आप देख रहे हैं आप उसमें स्टफिंग दिख रही है हर एक चीज उभर के आई है हर एक चीज दिख रही है आप देख सकते हैं प्याज धनिया और आलू आपको सब देख रहे हैं अब हम इसको करेंगे तब इपर फ्राए पहले पकाएंगे और करेंगे फिर फ्राए दोस्तों देखो बन रहा है टेस्टी पराणा पराणो का असली मज़ा तो गीम ही होता है यारो गाइस पराणो में गी अच्छे से लगाएगा टेस्टी बनते हैं और क्रिस्पी बनते हैं पराटे में गोल्डन कलर आने लगा है गाइस लीजिए हमारा पराणा रेडी हो गया है गरम गरम बनाते जाएए और अपने फैमली को खिलाते जाएए तो देखिए फ्रेंड आलू के पराटे स्वादेश टेस्टी एंजोई करी इन पराटो को आचार के साथ में लस्टी के साथ में और मक्षन के साथ में अब मेरी रेसिपी अब आपके पास में है और आप इसका फाइदा उठा सकते हैं बनाईए नाश्टों में लंच में डिनर में और वावा ही बटोरी है और गाइस प्लीज इस वीडियो को शेर करिए दबा के शेर करिए अपने फ्रेंड्स और फैमली में जिन लोगों ने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज सब्सक्राइब करिए चलिए फ्रेंट्स मिलते हैं आपसे बहुत जल एक नए वीडियो के साथ में तब तक बने रही है हमारे चैनल के साथ में टेक केर बावाई